हमने अभी एक नया फेशन स्टोर होला है माइन नया फेशन स्टोर शेहर के बीचों बीच सभी नय कलेक्शन के साथ लेडीज बैक्स, एस्पेललो, लोकस, एनिग्मा, ट्रोली बैक्स, वोलो कलब यूएसे, रेंटेक्स, जर्मणी फुट्वेर, ओन मैनुफेक्शर, न्यू अलायवल लेटक्स कलेक्शन, रेडीज शूस, हैंडबैक्स, सेंडल, मैन शूस, एंड स्लिपर, 100% क्लाइन सेटिस्पेक्शन, तो आज ही आईए माइन फेशन स्टोर हफ्ता वसूली के मामले में दो पत्रकार हुई गिरफ्तार, दिवा में रेट माफियाओं पर हुई कारवाई महेश लामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स, मुंबई के गोरे गाउं में अवैज रूप से वसूली करने वाले दो पत्रकारों को पुलिस ते गिरफ्तार किया है ये दोनों अपने आप को पत्रकार बता कर एक पारलर चलाने वाली महिला पूनम अशोक जैन को डरा धमका कर दो महिने से अवैज रूप से वसूली कर रहे थे रोज रोज मिलने वाली धमकी से तंग आ कर पूनम इसकी शिकायत गोरे गाउं पुलिस में की एसपी दीपक फतन गारे ने बताया कि शिकायत के बाद जाल बिछा कर इन दोनों को पकड़ा गया और दोनों से जब पूष्ताच होई तो ये मामले का खुलासा हुआ कि ये दोनों पेशे से आटो चालक ہیں जो खुद को पतरकार बता कर लोगों को लूटने का काम करते थे वहरहाल अब ये दोनों अपने आपको पत्रकार बताने वाले आटो रिक्षा चालाखों के पीछे पहुँच गए वह दूसरी खबर खाने के दिवा से है जहां रेत माफियाओं पर बड़ी कारवाई हुई है तैसिलदार ने दिवा सेल रोट खरड़ी खाड़ी में जहां धडले से रेत खाड़ी से निकाली जा रही थी वहां कारवाई की है कारवाई कर चार बोर्ट पांच सेक्षन पंप जब्त किये हैं सतर से पचहत्तर ब्रास रेती जब्त किये गई है जब्त किये गए सामानों का कुल मिला कर एक करोड पारा लाख रुपे बताये जा रहे हैं बताये जा रहा है कि रेत माफियाओं पर अब तक की सबसे बड़ी कारवाई हुई है तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट टैमिस बढं से पनान हमाते रहा है तो जानने के लिएक सबस्बस बडब से बFit्रों कि समना है